नमस्कार, मैं भाग्यश्री। BCN news के बिजनेस समाचार में आप सभी का स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर।
रिकॉर्ड ऊंचाई पर पहुंचा सोयाबीन, नौ हजार तीन सौ पचास रुपए मिले भाव। जून तिमाही में इंडिगो का नुकसान बढ़कर हुआ तीन हजार एक सौ चौहत्तर करोड़ रुपए।
वैश्विक बाजार में बहुमूल्य धातुओं की कीमतों के कमजोर होने से स्थानीय सराफा बाजार में मंगलवार को सोना एक सौ पचास रुपए की गिरावट के साथ उनपचास हजार दो सौ रुपए प्रति 10 ग्राम पर आ गया।
सोने का पिछला बंद भाव उनपचास हजार तीन सौ पचास रुपए प्रति 10 ग्राम था। वहीं चांदी भी चार सौ रुपए की गिरावट के साथ उनसत्तर हजार रुपए प्रति किलोग्राम रह गई। इसका पिछला बंद भाव उनसत्तर हजार चार सौ रुपए था। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में सोना गिरावट के साथ एक हजार सात सौ पंचानवे डॉलर प्रति औंस रह गया, जबकि चांदी पच्चीस दशमलव सोलह डॉलर प्रति औंस पर लगभग अपरिवर्तित थी। Bureau report, BCN news.
अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कच्चे तेल और डॉलर में तेजी से अंतरबैंकिंग मुद्रा बाजार में रुपया आज पाँच पैसे कमजोर हुआ और कारोबार की समाप्ति पर एक डॉलर चौरात्तर दशमलव सैंतालीस रुपए का मिला।
भारतीय मुद्रा दो दिन में सात पैसे टूट चुकी है। सोमवार को यह दो पैसे गिरकर चौरात्तर दशमलव बयालीस रुपए प्रति डॉलर पर बंद हुई थी। रुपए की शुरुआत आज छह पैसे की बढ़त के साथ चौरात्तर दशमलव छत्तीस रुपए प्रति डॉलर पर रही, लेकिन इसके बाद यह दबाव में आ गया। बीच कारोबार में एक समय में यह चौरात्तर दशमलव चौपन रुपए प्रति डॉलर तक टूट गया था। अंत में गत दिवस की तुलना में पाँच पैसे नीचे चौरात्तर दशमलव सैतालीस रुपए प्रति डॉलर पर बंद हुआ। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल की कीमतों में तेजी से रुपया दबाव में आ गया है। कच्चा तेल एक बार फिर पचहत्तर डॉलर प्रति बैरल के करीब पहुंच गया है। साथ ही दुनिया की अन्य छह प्रमुख मुद्राओं के बास्केट में डॉलर में रही तेजी से भी रुपया कमजोर हुआ। Bureau report, BCN news.
अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ ने वित्त वर्ष 2021 और 22 के लिए भारत की जीडीपी ग्रोथ का अनुमान घटा दिया है। उसने अब जीडीपी ग्रोथ नौ दशमलव पाँच फीसदी रहने का अनुमान जताया है।
पहले उसने जीडीपी ग्रोथ बारह दशमलव पाँच फीसदी रहने का अनुमान जताया था। इसने इस साल मार्च मई के दौरान corona की दूसरी लहर की अर्थव्यवस्था पर असर को देखते हुए अपने अनुमान में कटौती की है। आईएमएफ ने कैलेंडर वर्ष जनवरी से दिसंबर 2021 में वैश्विक अर्थव्यवस्था के ग्रोथ के अनुमान को छह फीसदी पर बनाए रखा है। उसने कहा है कि विकसित देशों की ग्रोथ रेट के अनुमान को बढ़ाया गया है, लेकिन इससे ज्यादा फर्क नहीं पड़ा है क्योंकि corona की नई लहर के चलते कई दूसरे देशों की ग्रोथ के अनुमान को घटाया गया है। इस रिपोर्ट में कहा गया है कि वैश्विक अर्थव्यवस्था की रिकवरी को लेकर दो तरह की तस्वीर दिख रही है। corona की वैक्सीन ने दुनिया को दो हिस्सों में बांट दिया है। Bureau report, BCN news.
जिस तरह सोयाबीन का तेल दिन प्रतिदिन नए नए कीर्तिमान स्थापित कर रहा है, इसके चलते सोयाबीन की तेल की कीमत में आग लगी हुई है। इतने वर्षों में सोयाबीन पहली बार एकदम सीधे 9000 के आंकड़े को भी पार कर गया है।
पिछले दो माह से जो सोयाबीन 7,200 से 7,500 रुपए प्रति क्विंटल चल रहा था, वह 2,200 रुपए महंगा होकर 9,350 रुपए प्रति क्विंटल पर पहुंच गया है। इस ऊंचाई पर कीमतें पहुंचने से सोयाबीन उत्पादक किसान बहुत खुश है। मार्केट में अभी 400 से 500 बोरी पुराने सोयाबीन की आवक हो रही है। इतने वर्षों में पहली बार सोयाबीन को यह भाव मिला है। पहले हमेशा ही सोयाबीन को 3000 से 3500 रुपए भाव मिलता था, लेकिन इस बार इसने रिकॉर्ड तोड़ दिया है। बढ़ती कीमतों ने ही किसानों को इस बार सोयाबीन की तरफ आकृष्ट किया है। इसके चलते इस बार इसकी बुआई अधिक की है। अभी खेतों में सोयाबीन के छोटे-छोटे पौधे निकल आए हैं। नवरात्रि तक नया सोयाबीन मार्केट में आ जाएगा। इस बार मार्केट में नए सोयाबीन को 6000 से ऊपर भाव मिलने की संभावना जताई जा रही है। इससे भी किसान खुश नजर नहीं आ रहे हैं। अभी जिन किसानों ने सोयाबीन रखा था वे अच्छी कीमतें मिलने के चलते मार्केट में पहुंच रहे हैं। Bureau report, INBCN news.
Aviation industry पर corona महामारी की दूसरी लहर के गंभीर असर के चलते इस वित्त वर्ष की पहली तिमाही में इंडिगो एयरलाइंस का संचालन करने वाली कंपनी इंटरग्लोब एविएशन का घाटा बढ़कर तीन हजार एक सौ चौहत्तर दशमलव दो करोड़ रुपए हो गया है। वित्त वर्ष 2021 की अप्रैल जून तिमाही में कंपनी का घाटा दो हजार आठ सौ चवालीस दशमलव तीन करोड़ रुपए दर्ज किया गया था। हालांकि लो बेस की वजह से इंटरग्लोब एविएशन की परिचालन आमदनी में पिछले साल की समान अवधि से दो सौ बयानवे दशमलव दो फीसदी का इजाफा दर्ज किया गया है। खबरें समाप्त करने से पहले आइए डालते एक नजर आज के
रिकॉर्ड ऊंचाई पर पहुंचा सोयाबीन, 9350 रुपए मिले भाव। जून तिमाही में इंडिगो का नुकसान बढ़कर हुआ तीन हजार एक सौ चौहत्तर करोड़ रुपए।
बिजनेस समाचार में फिलहाल इतना ही। ऐसी अन्य खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए INBCN NEWS। नमस्कार।